नमो बुद्धाय पुन्यवन बच्छे नहीं है आचा बांते जी खावी-खावी माय वां पिताजी को अपना बच्छों के चलते ही डुक मिल जाता है पुरा जीवन भड उदहार वापस करने के बराबर में माय वां पिताजी अपना बच्छे लोगों को सेवा करते हैं अंत में वही बच्छे लोग माय मापिताजी पर अन्याय करते हैं तो उस समय माय मापिताजी का जीवन फेड़ गिरना जैसा तूट जाता है गिर जाता है बेचार क्या सकते है बेचार बेचेन होता है उसी प्रकार आसरन होने के बाद अगर धर्म नहीं रह गया तो उन मामी पापा लोगों को क्या हो जाएगा द्धर्म नहीं मिल गया तो उन मामी पापल को क्या हाज हो जाएगा उसको जाएगा इड़ में दी सोगेंगे बाद क्या करेंगी तो उसी प्रकार बेचार होने के बाद अगर उन लोगों के पास धर्म भी नहीं रह गया तो उन लोग का जीवन बहुत बहुत गियू जाता है ये कहानी को देखिए स्रावस्ति में एक किसान का घर था उसी किसान मालिक और मलकिनी को साथ बेटा और साथ बेटी थी इसका मतला चोदा परिवार्ट तो ये मा एवन पिताजी साथ बच्चे लोग बहुत खुसी से जीवन बिताएं मायां पिताजी अच्छा से बच्चे लोग को सेवा किये हैं समय आने के बाद सारे लोगों का साधी करवाये हैं धन संपत्ती जमीन वागेरा भी बराबर सारे लोगों को पाड़ दिया ये दोनों बगवान बुद्ध के शर्म में गये हैं ओलो बहुत कुछी से जीवन बिताएं हैं कुछ समय जाने के बाद बच्चे लोगों का पिताजी का मृत्य हो गया तो माम्मी जी हरे बच्चे लोगों का घर घर पे रहे के जीवन बिताने लगा कुछ दिन जाने के बाद बड़ा बेठा का पति नहीं कि मामी जी को अलग-अलग बात बोलने लगी अरे का माद की बात है हम लोग के क्या ज्यादा दिया है धन समपति हम कोई बाचलों को देखना है बुरी को देखना है कितना काम घर पर करना पड़ता है क्या तकलिफे में लिए ऐसे करें कि मामी जी को वो बहुँ बहुँ अपमान की है इसके बात वो दूसरा बच्चा का घर पर गया वो उसका पतिन बता है हम लोगों को तो ज़्यादा दिया क्या अगर हम लोगों कुछ ज़्यादा याथ हम लोग कुछ बिना करें के नहीं रहते हैं आज कल बुड़ा बुड़ी लोगों को सेवा करना बहुत मुश्किल काम है ऐसांस जी यहाँ रहने से ज़्याद अच्छे हैं आपना बड़ा बेटी के पास गया तो वहाँ जाके रहो अच्छा से फिर यह मामी बड़ा बेटी के पास गए इसके बाद बड़ा बेटी बताए मामी तुमको अभी हम को याद आए है पहले तुमको ही एक बुन्दा याद तक नहीं है मेरा बेटी है कमसे का हमको सोने का चूरी जाद दिया किया एक भी नहीं दिया न तो इधर रहने का मतलब क्या है बार बार ठांग करता है हारकी जिसका गर पी जा तो उदर से डाट सुना पड़ता है तो यह मामी जी सोचने लगी हम किसी लिए बाच्चे लोग को काश्ट देंगे इन लोग हम बराबर धन संपत्ति दे दिया फिर भी कोई संतुष नहीं है यह क्लेश गंदगी के सहित यह संसार वोई सही है यह बाच्चे लोगों का गलती नहीं है यह क्लेश गंदगी का जीवन का गलती है अपना बच्चों के चालते कितना दुख सेहन किये होंगे। अगर हमको ततागत भगवान गुद्ध की दारम नहीं मिल गया तो ये बच्चे लोगों के चालते, बच्चा लोगों का अपमान के चालते हमको बहुत गुद्सा आता होगा। गुद्सा बरदास नहीं कर पाता है। ततागत भगवान गुद्ध की ये ज्ञान आस्चर रहें। उनकी ज्ञान से हमारा मन पूरा सुरक्षा कर देता है। मन सुरक्षा हो गया तो सरीर ततावान भी सुरक्षा हो जाता है। हम तो बच्चलों का ये आप माननक नहीं करते हैं मत कोई मतलब नहीं है सांसार कितना मानन करते हैं दुख सेहन की होंगे हम तो पतागत भगवान दुद्ध की उपदेश ही मानन करते हैं बच्चलों जो कुछ करता है वो करते ले जाएगा मुझे कोई कर नहीं पाएगा मुझे ये बाच्चलों के बार में दुख है इतना खीमती ग्यां सुनाई देता है इस समय फिर भी इन लोग ये जीवन में फास कर दुख से जीवन बिताते हैं जैसे में पाथिंगा जैसा पाथिंगा केस रहता है दिया डर्ण है उस पे कुद कुद गरहता है सुख मिलता है लेकिन उसमें मार जाते हो अब हम एक काम करना चाहिए बाच्चलों का घर घर जाकर के भीक मांगने से ज़्यादा चाहिए बिक्षुनी लोगों का आस्र में जाकर के धरम पी रास्ता पे जाएंगे तो माता जी बिक्षुनी के पास गए जाकर के बिक्षुनी लोगों को बहुत अच्छा सेवा किया तो बिक्षुनी लोगों को बहुत सेव साथ कार सामान करने के कारण खुच समय में इनको भी बिक्षुनी बानने का भाजी मेरा बंदी हालो नहीं तो बहुत बच्चे लोगों को ने के कारण इनका नाम मागया बहुपूत्तिक थेरी इनका नाम है बहुपूत्तिक थेरी कितना बुरी हो गया तब यह बहुत पूर्णेवान है बहुत श्रियाकांता मतला आज से एक बुंदा नहीं है ख़बी गुस्सा नहीं करती है ख़बी अपना मुझ से एक भी गलत शब्द नहीं निकालती है बाकी बिक्षुनी लोग कुछ भी काम बोलेगा तो मुश्कित से भी वो काम करती है वो वत बहुत अच्छा से करत कभी वत छुटा चोड़ दिया नहीं तो इसी प्रकार रहने की कारण में यह बिक्षुनी सारी बिक्षुनी सांग की बीच में चमक रही थी यह नाया बिक्षुनी की से वो दीन बर वात करती है सुबा से लेके साम ता देहान नहीं सिर्फ वात करती है रात में वो नीच तालान उतर जाती है उतर जाते नीच ताला के बेंच में एक पिलर है पिलर को पकड़के चाक्रमन करती है क्योंकि गिर गया तो इसलिए गिरने का डारत से वो पकड़के चाक्रमन करती है बाहर चाक्रमन करते समय वो अंधेरे में ही चाक्रमन करती है बाहर चाक्रमन करते समय में भी वो खाके चाक्रमन करते है कोई पेड को पकड़े की चाक्रमन करती है क्योंकि वो बहुत बुढ़ी है अगर गिर गया तो तकलिफ होता है लेकिन वो तो बहुत पुन्यवान ही सामत विपास्थना भावना बढ़ाने का पुन्य उनके पास था एक दिन वो सारे संस्कार को अनित्य प्रकार से मन करके देखते समय उनका मन सांत हो गया आकुशल विचारों से मन मुक्त हो रहा था उस समय ततागत भगवान बुद एक रश्मी धारा उनके पास पेठाया एक गाता सुनाया योचे वस सतन जीवे अपसन धम मुत्त मन एकाहन जीवितं सेयो पसतो धम मुत्त मन सो साल समय बिताएगा तब बिना कोई धरम को देख कर कोई मतलब नहीं है कोई फाइदा भी नहीं है लेकिन धरम को जान करके ज्यान प्राप्त करके अगर एक दिन बिताएगा तो वो सो साल से ज्यादा एक दिन बहुत कीमती होता है अगर दुसरे लोगों के पास ऐसा हो गया दुसरों के साथ ऐसा अन्या हो गया तो अपना बच्चे लोकों का पमान करते करते गाओं गाओं में घर गर पर जाके बोल देगा अभी कितना लोग बड़ा बुड़ी लोग हम लोग का के बोलते हैं बच्चे ऐसे किया खाना नहीं जिए वो हुआ ये हुआ पिर वही माई बाप लोग जनब जनब बदलाव लेने का शंकार पलेते हैं श्राप करते हैं लेकिन ये पुन्यवान माता जी को फटागत भगवान गुद्ध की ज्यान को मनंद करने का शक्ति था ये माता जी के पास बहुत सहन सीरता था किसी को दोस नहीं लगाया वो संसार की ये सब कुछ बच्चलों का गलती जैसा नहीं समझा संसार का गलती जैसा नहीं समझ गई हो बहुत लोग क्या करते हैं? अपने को दोस लगाते हैं लेकिन ये संसार को दोस लगाया ये संसार का गलती है इसलिए पुन्यवान माताजी को धरम इस जीवन में ही देखने का भाग्य मिला दूसरा लोग अपने को अन्याय करते समय अपना मन सीधा रखने का हिम्मत है तो उस समय विना डाट के विना गुसा करके रहने का हिम्मत है तो निरंतर माइत्रे विचार करते रहने का हिम्मत है तो कितना वासना है कितना पुन्यवान है कितना भागशाली है हम लोग यो पुन्यवान माताजी जैसा अपना जीवन को सुन्दर बनाने के लिए कोशिश करना चाहिए